Hello friends, welcome to your own channel how to. आज हम आपको Lip Balm Manufacturing Business के ऊपर जानकारी देने वाले हैं, जिसके अंदर हम इस बिजनेस के रिलेटेड सारी चीज़ें कवर करेंगे, जैसे कि बिजनेस रिसर्च है, Investment है, जो रॉ मटेरियल्स यूज़ हो गए, Area और Manpower, licenses, machinery, marketing strategy और इसके अलावा और भी तीन चीज़ें, जैसे कि कौन से अलग-अलग टाइप की लिप बाम जो आप मैन्युफैक्चर कर सकते हो, उसके अंदर कौन से अलग रॉ मटेरियल्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, आप कौन से टारगेट कर सकते हो Customers को, और आपका क्या Profit रिटर्न होगा इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के बाद। तो इन सारी चीज़ों की जानकारी देने वाले हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कोई भी बिज़नेस को सेटअप और स्टार्ट करने से पहले। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको इस बिज़नेस के बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी कि कैसे आपको इस बिज़नेस को स्टार्ट और इम्प्लीमेंट करना है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा and hit the bell icon. और हाँ, हम आजकल LIVE STREAMING भी करते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगी। इसका टाइम है सिक्स टू सिक्स थर्टी और टेन टू टेन थर्टी। तो यहाँ पर हम इस प्लेटफॉर्म पे, शेयर विजन प्लेटफॉर्म पे हम रोज़ LIVE STREAMING करते हैं, जिसके अंदर हम डाउट सॉल्विंग और बहुत सारे ऐसी नई चीज़ें भी बताते हैं, जिससे आप लोगों को इन बिजनेसेस के बारे में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको जाननी हो तो आप हमारी लाइव स्ट्रीम अटेंड कर सकते हो, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। तो अब बात करते हैं बिजनेस रिसर्च के बारे में। तो यहाँ पे आपको डिमांड सप्लाई की जानकारी बेसिक होगी ही, बाकी रिसर्च आपको मार्केट से करनी पड़ेगी कि क्या अलग-अलग प्रोसीजर है इनकी डिमांड और सप्लाई को मीट करने के लिए। फिर जो प्राइस है वो आप आपके हिसाब से सेट कर सकते हो, आपके प्रोडक्शन कॉस्ट और बाकी चीज़ों को ध्यान में रख के। फिर आपको यहाँ पे स्वॉट एनालिसिस करना पड़ेगा इस बिज़नेस को लेके, और आप जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहे हो उसको भी लेके कि उसकी स्ट्रेंथ्स क्या है, वीकनेस क्या है, अपॉर्चुनिटीज़ क्या क्या है और थ्रेट्स आपको क्या फेस करने पड़ सकते हैं। और आपको ध्यान में रखना है कि आपके कौन-कौन से कॉम्पिटिटर्स हैं जो ऑलरेडी इस मार्केट में एक पोजीशन बना के बैठे हुए हैं। तो अगर आपको उनके साथ कॉम्पीट करना है तो आपको इनकी भी जानकारी होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कैसे वो लोग काम कर रहे हैं, क्या अलग-अलग प्रोसीजर और मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज़ का यूज़ कर रहे हैं, और बहुत सारी ऐसी चीज़ों को भी ध्यान में रखना है आपके कॉम्पिटिटर्स को लेकर। फिर आपको एक कस्टमर सर्वे भी करना पड़ेगा कि कैसे आपको आपके जो Customers हैं उनको आपका प्रोडक्ट कैसा लग रहा है, क्या उनकी नीड्स है, क्या चेंजेस आपको लाने पड़ सकते हैं आपके बिजनेस को लेके, कौन सी अलग-अलग प्रोडक्ट्स है जो आप इसमें मैन्युफैक्चर कर सकते हो अलग अलग टाइप्स के लिप बाम की, तो उसके लिए आपको कस्टमर सर्वे भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे बिज़नेस रिसर्च बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और यहाँ पे ही नहीं, सारे बिजनेसेस को स्टार्ट करने से पहले बिज़नेस रिसर्च बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो अब बात करते हैं टाइप्स की। तो यहाँ पे आप rose lip balm, chocolate, apricot, peppermint, citrus coconut, vanilla, lavender और ऐसे कई सारे अलग अलग टाइप्स के जो लिप बाम है उसकी मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हो आपके कस्टमर बेस को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि अगर आपके Customers को वैरायटी नहीं मिलेगी तो वो आपके प्रोडक्ट को बाय नहीं करेंगे, क्योंकि वो एक प्रोडक्ट या एक टाइप पे वो स्टिक नहीं रह सकते। उनको भी अलग अलग नीड्स और रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग अलग वैरायटी चाहिए। तो आप उस हिसाब से अलग अलग टाइप्स के लिप बाम की मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हो। ये हो सकता है कि आप अगर रोज़ का 50% प्रोडक्शन करते हो तो चॉकलेट का 30%, एप्रिकॉट का 5% और ऐसे आप सेग्रीगेट कर सकते हो आपके डिमांड और सप्लाई को ध्यान में रखते हुए कि, कि कौन से टाइप की डिमांड ज़्यादा है और कितना सप्लाई आपको उसमें करना है। तो उस हिसाब से आप अलग अलग परसेंटेज में भी उसकी मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हो। तो अब बात करते हैं रॉ मटेरियल्स की। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे रॉ मटेरियल्स की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि आप ये रॉ मटेरियल्स को सेग्रीगेट कर सकते हैं कि कौन से टाइप्स के लिप बाम की आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, तो उस हिसाब से आपके रॉ मटेरियल्स भी डिफरेंट हो सकते हैं। पर मेजरली हमने सारे रॉ मटेरियल्स कवर कर लिए हैं जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए काम आएंगे। तो वो है cocoa butter, castor oil, infused rose oil, beeswax, vanilla extract, powdered alkant root, calendula oil, vitamin E oil, sunflower oil, coconut oil, olive oil, glycerin, packaging materials और अदर मटेरियल्स जो डिपेंड करेंगे आपके टाइप ऑफ लिप बाम के ऊपर। तो ये सारे रॉ मटेरियल्स आपको लोकल मार्केट और ऑनलाइन मार्केट दोनों जगह अवेलेबल है। आप आपकी कन्वीनियंस और बजट प्लान के हिसाब से इनकी परचेसिंग कर सकते हो। क्या क्वांटिटी में परचेस करना है और कितना परचेस करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा, आपके बिजनेस मॉडल और बिजनेस प्लान के ऊपर। तो अब बात करते हैं मशीनरी की। तो यहाँ पे आपको heating machine, mixing tanks, rollers, moulds, refrigerators, weighing scale, sealing and labelling machine और पैकेजिंग मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। ये सारी मशीनरीज भी आपको लोकल मार्केट और ऑनलाइन दोनों जगह अवेलेबल है। आप इनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी, गारंटी, वारंटी, जो डीलर्स है, आपकी प्राइस रेंज, उस हिसाब से आप इनकी परचेसिंग आपके कन्वीनियंस के हिसाब से और बिजनेस प्लान के हिसाब से कर सकते हो।
अब आती है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है Investment, जो यहाँ पे आपको 5 टू 11.5 लैक्स तक का मिनिमम Investment करना पड़ेगा इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए। और यहाँ पे हमने सारे जो भी अदर कॉस्ट है जैसे कि लाइसेंस कॉस्ट, वर्किंग कैपिटल कुछ टाइम का, पेमेंट ऑफ सैलरीज कुछ मंथ की, machinery cost, raw material cost और आपके जो भी अदर एक्सपेंसेस हो गए उनको काउंट कर लिया है। तो यहाँ पे आपको मिनिमम 5 टू 11.5 लैक्स का मिनिमम Investment करना पड़ेगा, जो टोटली फ्लक्चुएट कर सकता है बहुत सारे अदर फैक्टर्स के ऊपर, जैसे कि आपका लैंड है, जितना Area आप कवर करने वाले हो, आपका Manpower का कॉस्ट, आपका जो भी मशीनरी का कॉस्ट है, आप कितने प्रोडक्शन कैपेसिटी की मशीनरी ले रहे हो, क्या ऑटोमेटिक है या सेमी ऑटोमेटिक है, आपके रॉ मटेरियल का कॉस्ट, रीजन टू रीजन सारी चीज़ें डिफर कर सकती है। तो यहाँ पे हमने on an average minimum investment बताया है। अब बात करते हैं टारगेटेड Customers की, जो इनकी मैन्युफैक्चरिंग के बाद आप इन्हें किन किन Customers को टारगेट करके सेल कर सकते हो। तो आप यहाँ पे wholesalers, retailers, malls, cosmetic shops, beauty parlours, supermarkets, local shops और ऑनलाइन साइट्स जैसे कि अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा और ऐसी कई सारी साइट्स हैं जहाँ पे आप इनकी सेलिंग कर सकते हो। आप इन्हें एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कहाँ कहाँ इनकी डिमांड मिल रही है। तो ये सारे हो गए इनके Customers जिनको आपको टारगेट करना है। और उसके लिए हम आपको अभी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज बताते हैं, जैसे कि publicity, advertisement, digital marketing, television marketing, in person marketing, direct marketing और ईमेल मार्केटिंग। तो ये सारी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज है जो आप इस बिज़नेस में इम्प्लीमेंट कर सकते हो। और आपको कहाँ पे इम्प्लीमेंट करनी है उसके लिए आपको एक मार्केटिंग टीम चाहिएगी जो आपको बताएगी कि कैसे आपको ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजी सही प्लेस पे इम्प्लीमेंट करनी है और आपके ऑडियंस को अट्रैक्ट करना है। क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है जहाँ पे इसके मैन्युफैक्चरर्स ऑलरेडी एक बहुत ही अच्छी पोजीशन बना के बैठे हैं मार्केट में। तो अगर आपको ये न्यू और स्क्रैच से स्टार्ट करना है उसके लिए आपको मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज़ का यूज़ करना ही पड़ेगा, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कोई भी बिजनेस को ग्रो और प्रमोट करने के लिए। तो अब बात करते हैं Area और Manpower की। तो यहाँ पे आपको 800 से 1000 स्क्वायर फीट का मिनिमम Area रिक्वायर्ड होगा। और Manpower की बात करें तो 7 टू 12 लेबर्स के साथ आप इस बिज़नेस को रन कर सकते हो, जिसके अंदर मार्केटिंग मैनेजर, अकाउंटेंट और ऐसे कई हैंडलर्स इंक्लूडेड है। ये जो Area और Manpower है वो टोटली फ्लक्चुएट कर सकता है आपके बिजनेस प्लान और बिजनेस मॉडल के ऊपर। आप कितने प्रोडक्शन कैपेसिटी की मशीनरी सेटअप कर रहे हो, सेमी ऑटोमेटिक है या फुल्ली ऑटोमेटिक है। और अगर आपका ये Area और Manpower भी फ्लक्चुएट होता है, जो आपका टोटली डायरेक्ट असर पड़ेगा Investment कैपिटल के ऊपर, जो हमने वहाँ पे ही आपको बता दिया था।
बात करते हैं Licenses की, जिसके अप्रूवल के बिना आप इस बिज़नेस को स्टार्ट नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले आपके बिज़नेस को रजिस्टर करना पड़ेगा, NOC from state pollution control board, registration under drugs and cosmetic act, MSME Udyog Aadhaar, BIS certification, trademark, GST number, electricity licence और अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो आपको आईईसी कोड की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये सारे Licenses के अप्रूवल के बाद आप इस बिज़नेस को without facing any legal obligations आप इसे रन कर सकते हो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कोई भी बिजनेस को सेटअप करने के लिए। तो ये Licenses का कॉस्ट हमने Investment कैपिटल में इंक्लूड कर दिया था। अब बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है प्रॉफिट रिटर्न। तो यहाँ पे आपको 20 टू 35% तक का रिटर्न एक्सपेक्ट हो सकता है इस बिज़नेस से, जो टोटली डिफर करेगा आपके प्रोडक्शन कॉस्ट, आपका labour cost, machinery cost, raw material का कॉस्ट, आपके जो भी अदर एक्सपेंसेस हो रहे हैं उन सब पे आपका जो प्रॉफिट रिटर्न है वो टोटली इंक्रीज या डिक्रीज कर सकता है। इनिशियल लेवल पे आपको सिर्फ 10 से 15% तक का भी रिटर्न हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटेटिव वर्ल्ड है जिसमें आपको एक प्रेजेंस बनानी है। पर आप जैसे जैसे ग्रो करना चालू करोगे और आपके कस्टमर बेस बढ़ेगा तो आपका जो प्रॉफिट रिटर्न है वो 35% से भी ऊपर जा सकता है, जो आपकी मेहनत के ऊपर डिपेंड करने वाला है। तो ये प्रॉफिट रिटर्न हमने जो Investment कैपिटल बताया है उसके बेसिस पे हमने ये प्रॉफिट रिटर्न कैलकुलेट किया है। तो ये भी फ्लक्चुएट कर सकता है इन सारे फैक्टर्स के ऊपर। तो इस वीडियो में हमने आपको सारी जानकारी दे दी है कि कैसे आप इस बिज़नेस को स्टार्ट और सेटअप कर सकते हो, कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन सी चीज़ें परचेस करनी है, कितना Investment करना है, Licenses, Manpower, Area, सारी चीज़ों की जानकारी दे दी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please subscribe our channel, like, share और अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या आप हमें जीमेल पे भी कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you.